आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 2 history honours का पेपर 3। पेपर 3 का ये चैप्टर 6 है और चैप्टर 6 हम लोग तुगलक वंश पढ़ रहे थे। तुगलक वंश पूरा तरह से कंप्लीट हो गया था। अब हम लोग इसका objective question देखेंगे और इसमें आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा कि इसमें से कितना objective question आपको पहले से ही याद था जो आप चैप्टर में पढ़े थे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। हम लोगों का पहला क्वेश्चन है गाजी मलिक ने किस वंश की स्थापना किया था? गाजी मलिक जो था वो किस वंश की स्थापना किया था? खिलजी वंश, तुगलक वंश, लोधी वंश या डी इनमें से कोई नहीं। तो जो गाजी मलिक था वो किस वंश की स्थापना किया था? तुगलक वंश का। गाजी मलिक के एक और नाम था, ध्यान रखिए कौन सा नाम था, आगे अभी आने वाले क्वेश्चन में देखिए पता चलेगा। गाजी मलिक का वास्तविक नाम क्या था? गाजी मलिक का वास्तविक नाम क्या था? गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, डी इनमें से कोई नहीं। तो गयासुद्दीन तुगलक ही नाम था। गाजी मलिक का वास्तविक नाम क्या था? गयासुद्दीन तुगलक ही था। तो यहाँ पर था गाजी मलिक ने किस वंश की स्थापना किया था? गाजी मलिक ने किस वंश की स्थापना किया था? तुगलक वंश का। यानी कि गाजी मलिक का और, और क्या नाम था? गयासुद्दीन, गयासुद्दीन, गयासुद्दीन तुगलक। यानी गयासुद्दीन तुगलक ने किस वंश का स्थापना किया था? तुगलक वंश का। इसको गाजी मलिक कहिए या गयासुद्दीन तुगलक कहिए, बात एक ही हुआ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। और ये तुगलक वंश की स्थापना कब किया था ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है, क्योंकि हम जब चैप्टर पढ़ा रहे थे उस समय बताते हैं। ये कब किया था आपको कमेंट में लिखकर जरूर बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत ने पहली बार सिंचाई के लिए कुआं तथा नहरों का निर्माण किसने करवाया था? कुआं और नहरों का निर्माण किसने करवाया था? फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, डी इनमें से कोई नहीं। मोहम्मद बिन तुगलक नहीं करवाया था। किस चीज का निर्माण? पहली बार सिंचाई के लिए कुआं और नहरों का निर्माण करवाया था, ध्यान रखिएगा। कुआं और नहरों का। देखिए इस समय क्या था, मोहम्मद बिन तुगलक के समय आपको पता है कि बार बार अकाल पड़ जाता था। अकाल, अकाल क्यों पड़ता है आपको पता है? अकाल क्यों वर्षा नहीं, अकाल का मतलब क्या होता है? वही जब भूखमरी व्याप्त हो जाती है, बहुत सारे रोग आ जाते हैं, तो क्यों भूखमरी आ जाएगा? जब वर्षा नहीं होगा और वर्षा नहीं होगा तो किसानों का फसल नहीं होगा, तो फसल नहीं होगा उसी समय उसी को अकाल कहते हैं। जब मतलब भूखमरी आ जाता है, फसल नहीं होता था, तो अकाल का मुख्य कारण क्या था? वर्षा का न होना। तो वर्षा का न होना, तो मान लीजिए तो वर्षा तो कुछ कुछ साल पर होगा ही नहीं, ऐसे ही होता है, हमेशा ऐसे ही होता है। मान लीजिए जो परिस्थिति है, इकोलॉजी हमेशा परिवर्तित होते, होता रहता है। तो इसके लिए इसने क्या किया, सिंचाई के लिए कुआं, जगह जगह पर कुआं का निर्माण करवा दिया, फिर नहरों का निर्माण करवा दिया, जिसके कारण किसान वर्षा ना होने पर अपने खेतों का सिंचाई क्या कर लेते थे, कर लेते थे। आप कुआं से भी वर्षा का, कुआं से भी खेतों की सिंचाई करते हुए लोगों को देखे होंगे। तो यही मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली सल्तनत में पहली बार कुआं और नहरों का निर्माण करवाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, दिल्ली अभी दूर है, यह कथन कौन से सुल्तान के लिए कहा गया था? यह कौन से सुल्तान के लिए यह कथन कहा गया था? गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, रजिया या डी नसीरुद्दीन। तो ये गयासुद्दीन तुगलक के लिए कहा गया था। किसके लिए कहा गया था? गयासुद्दीन तुगलक के लिए कहा गया था। ये कहाँ से वापस आ रहा था? बंगाल से वापस आ रहा था। बंगाल से वापस आ रहा था तो इसने क्या किया था? बंगाल से वापस आ रहा था तो दिल्ली में कौन थे? एक सूफी संत थे जिनका नाम था निजामुद्दीन औलिया। निजामुद्दीन औलिया नाम था। इनके पास बहुत सारा संपत्ति था। ये संत थे तो लोग दान देकर चले जाते थे इनके पास में, तो इनके पास बहुत सारा संपत्ति था। ये दिल्ली नहीं, दिल्ली में ही रहते थे। तो इधर से लौटा ये गयासुद्दीन तुगलक, तो इसने संदेशा भेजवाया किसके पास में? निजामुद्दीन औलिया के पास में कि हमारे आने से पहले अपना सारा संपत्ति छोड़कर दिल्ली से निकल जाइए। तो निजामुद्दीन औलिया नहीं कहा था कि, कि जाकर अपने महाराज से कह दीजिए, अपने मतलब सुल्तान से कह दीजिए कि दिल्ली अभी दूर है। निजामुद्दीन औलिया नहीं कहा था किससे कि निजामुद्दीन औलिया नहीं कहा था कि अपने सुल्तान से, किसके सैनिक संदेशा लेकर आए थे, सैनिकों से ही कहा था जाकर अपने सुल्तान से कह दीजिए कि दिल्ली अभी दूर है। गयासुद्दीन तुगलक से मतलब कह दीजिए कि दिल्ली अभी दूर है। और ये गयासुद्दीन तुगलक दिल्ली पहुंच भी नहीं पाया और इधर ही इनकी क्या हो गई, मृत्यु है। जश्न ही सब मना रहे थे। तो ये सब कहानी हम बताए भी थे अब जब चैप्टर पढ़ा रहे थे कि जब जश्न मना रहे थे तो बस महल ही गिर गया, लकड़ी का महल था, गिर गया, बस इसी में काम खत्म हो गया इनका। तो दिल्ली अभी दूर है, यह कथन गयासुद्दीन तुगलक के लिए कहा गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? जौना खां किसका नाम था? बिंदुसार, मोहम्मद बिन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक या डी फिरोज शाह तुगलक। तो ये मोहम्मद बिन तुगलक का नाम था जौना खां। मोहम्मद बिन तुगलक का नाम था जौना खां। देखिए ये योग्य सेनापति था, ध्यान रखिएगा, योग्य सेनापति। जब इसकी मृत्यु हो गई, इससे पहले कौन था? गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक जब दिल्ली पहुंच ही नहीं पाया, इसकी मृत्यु हो गई। इधर लकड़ी का महल था, बस उसी में लकड़ी का महल गिर गया, उसी में गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो गई। उसके बाद शासक कौन बना? मोहम्मद बिन तुगलक। उसके बाद शासक कौन बना? मोहम्मद बिन तुगलक। का महल यही बनवाया था, महल यही बनवाया था, लेकिन ये महल में ये, ये था ही नहीं। कौन था महल में? तो ये जश्न मना रहा था, ये महल में ये जश्न मना रहा था, ये गयासुद्दीन तुगलक, इसकी मृत्यु हो गई। तो यह जौना खां इसी का नाम था, मोहम्मद बिन, मोहम्मद बिन तुगलक का नाम जौना खां था। आगे बढ़ते हैं। गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु कब हुई थी? गयासुद्दीन तुगलक आपको पता है लकड़ी का महल ढह जाने के कारण, यानी गिर जाने के कारण, लकड़ी का, लकड़ी का महल ढह जाने के कारण इसकी मृत्यु हो गई। लकड़ी का महल जो था वो ढह गया था, इसकी मृत्यु हो गई। या कब मृत्यु हुई ये आपको बताना है। चलिए, तो आ, पहला ऑप्शन जो है तेरह सौ पच्चीस, दूसरा है तेरह सौ छब्बीस, तीसरा तेरह सौ तीस और डी इनमें से कोई नहीं। तो तेरह सौ पच्चीस में इसकी मृत्यु हो गई। तो उसके बाद कौन शासक बना? जौना खां। जौना खां को क्या कहते हैं? मोहम्मद बिन तुगलक का नाम से भी जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है? निम्न में से किसने सांकेतिक मुद्रा जारी किया था? सांकेतिक मुद्रा किसने जारी, जारी किया था?
जलालुद्दीन खिलजी, रजिया सुल्तान, देखिए दो बार रजिया हो गया, रजिया सुल्तान, मोहम्मद बिन तुगलक या डी फिरोज शाह तुगलक। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने ही सांकेतिक मुद्रा जारी किया था, जो कि इसका मुद्रा पूरी तरह से मतलब आ, ये सफल नहीं हो पाया, क्योंकि इसके इसके बहुत सारे नकली, बहुत सारी नकली मुद्रा बनाए जाने लगे थे, नकली मुद्रा बनाए जाने लगे थे, यानी कि बहुत सारे डुप्लीकेट मुद्रा बनाए जाने लगे थे इसके जैसा, इसीलिए इसको क्या करना पड़ा, मोहम्मद बिन तुगलक को सांकेतिक मुद्रा भी बंद करना पड़ा। इसी ने जारी किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, फिरोज शाह तुगलक का राज्याभिषेक कब हुआ? फिरोज शाह तुगलक का राज्याभिषेक कब हुआ? तेरह सौ बीस में, तेरह सौ छप्पन में, तेरह सौ तिरपन में और तेरह सौ इक्यावन में। तो तेरह सौ इक्यावन में ही फिरोज शाह तुगलक का राज्याभिषेक हुआ, ध्यान रखिएगा, तेरह सौ इक्यावन में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है, थट्टा स्थित है। थट्टा कहाँ स्थित है? जगह है पंजाब में है, दिल्ली में है, पाटलिपुत्र या सिंध में है। तो ये सिंध में है, ध्यान रखिएगा। कहाँ पर है ये? सिंध में। थट्टा कहाँ पर स्थित है? सिंध में है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है, सल्तनत युग का अकबर किसे कहा जाता है? सल्तनत युग का अकबर किसे कहा जाता है? रजिया सुल्तान को, नसीरुद्दीन खुसरो शाह को, फिरोज शाह तुगलक को, डी अलाउद्दीन खिलजी को। तो फिरोज शाह तुगलक को सल्तनत युग का अकबर कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। तो अभी इसमें और भी objective question है, आप कमेंट में कमेंट करके ये बताइएगा कि आपको कितना objective question इसमें से पहले से ही याद था। तो हमें लगता समझ में आ गया होगा। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हमें तो समझ में आ गया होगा।